गाय का फिगर दिख रहा है यहाँ पर, ये लिखा है आपका हॉर्न, सींग को हॉर्न बोलते हैं। पोर, पोल, पोल उनके क्या करेंगे माथे से थोड़ा ऊपर सिर को कह सकते हैं। उसके बाद फोरहेड, फोरहेड तो कपार समझ में आ गया। हम्प, हम्प मतलब ठील बोला जाता है, ठीक है। विदर्स उसी के जस्ट नीचे को बोला जाता है। बैक, बैक मतलब उसका पीठ हो गया। लोयन, लोयन मतलब आपका क्या हो गया, लोयन बोले तो पीठ का ही हिस्सा है जो कॉर्प, कॉर्प के बगल में हो जाएगा, ठीक है। कॉर्प लोयन एक ही लाइन में होंगे। हिप, हिप किसको बोलेंगे, हिप, हिप पिन बोन हो गया। Tail, tail head, tail head किसको, पूंछ का हेड को बोलेंगे। थिंग, थी, थी स्टिफिल जॉइंट, स्टिफिल जॉइंट। इसके बाद हो गया स्विच, स्विच पूंछ को बोला जाएगा, पूंछ का सबसे निचला हिस्सा जिसमें बाल होते हैं, ठीक है। Hock, hock joint, hock joint किसको बोलेंगे, घुटना। उसका घुटना के जस्ट नीचे दो छोटे छोटे खूर होते हैं जिसको क्या बोला जाता है, देवक्लॉज, देवक्लॉज। उसके बाद हुप, हुप मतलब खूर जो बड़े बड़े होते हैं। उसके बाद हो गया आपका उदर, उदर किसको बोला थन। उसके बाद टिट्स, टिट्स किसको बोलेगा, बाली। और नवल फ्लैप, नवल फ्लैप मतलब आपको हो गया क्या, नाभि। उसके बाद मेमोरी when, memory when मतलब ये आपका सबसे निचले सतह का त्वचा है, ठीक है। उसके बाद आपका हो जाएगा point of elbow, point of elbow कहाँ पर को बोला जाएगा, पॉइंट ऑफ एल्बो पैर से अगले पैर से लगा हुआ बॉडी का भाग। नी जॉइंट घुटना हो जाएगा। उसके बाद fetlock joint, fetlock joint, fetlock joint. उसके बाद पेस्टर्न जॉइंट, पेस्टर्न जॉइंट भी खुर के जस्ट ऊपर हो जाएगा। फेटलॉक जॉइंट और पेस्टर्न जॉइंट एक ही जगह है, फेटलॉक जॉइंट ऊपर में है और पेस्टर्न जॉइंट नीचे में है, ठीक है। पॉइंट ऑफ एल्बो समझ में आ गया। नी जॉइंट समझ के घुटने को बोला जाता है, ठीक है। अच्छा आगे का घुटना है तो नी जॉइंट ना, और अगर पीछे का वही चीज़ हो जाएगा तो उसको बोला जाता है क्या, hock joint, hock joint, hock joint, H O C K J O I N T है, हॉक जॉइंट, ठीक है। उसके बाद ब्रिस्केट, ब्रिस्केट किसको बोलता है, गर्दन के नीचे जो झूला रहता है मांसपेशी टाइप से, मांस टाइप से, उसको बोला जाता है ब्रिस्केट। इसके बाद डेवलप, डेवलप वहीं पर के बगल में हो जाएगा गर्दन के पास। उसके बाद नोस्ट्रिल, नोस्ट्रिल नोज को बोला जाता है, नाक को नोस्ट्रिल। उसके बाद मजल, मजल किसको बोला जाता है, आपके मुंह की जस्ट ऊपर वाला हिस्सा मजल कहलाता है, ठीक है। यह है आपका काऊ के विभिन्न पार्ट, ओके। चलिए इसके बाद हम लोग देखेंगे पशुओं के वैज्ञानिक नाम, zoological name of the animal. सामान्यतः पशुओं को उनके साधारण नामों से ही जाना जाता है, परंतु कैरोलस लीनियस द्वारा दी गई पद्धति के अनुसार उन्हें वैज्ञानिक नाम जूलॉजिकल नेम प्रदान किया गया है, जो दो नामों से मिलकर बना होता है। इस नाम में प्रथम शब्द जो होता है पशु के वंश को बताता है और जो दूसरा शब्द होता है स्पीसीज को, जाति को बताता है, ठीक है। तो जीन्स का प्रथम अक्षर जो होता है बड़ा होता है, कैपिटल अक्षर में लिखा जाता है, और स्पीसीज का पहला अक्षर जो होता है स्मॉल लिखा जाता है।
ठीक है। उसके बाद या तो फिर इसको तिरछे भी लिख सकते हैं, जाति को हम क्या कर सकते हैं, या तो स्मॉल में लिख सकते हैं या तो तिरछे इटैलिक करके भी लिख सकते हैं, ठीक है। और इन्हें अंडरलाइन किया जाता है, ठीक है। चलो तो हम नाम देख लेते हैं कुछ विभिन्न पशुओं के वैज्ञानिक नाम निम्न प्रकार से। Cattle, C A double T L E, cattle, cattle को बोला जाता है गाय या फिर गोवंश बोला जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम है बोस इंडिकस। बोस इंडिकस जो है आपका भारतीय गोवंश है या गाय है। क्या है जो जेबू cattle, जेबू cattle कहते हैं जिसको, या तो इंडिजिनस cattle कहते हैं, indigenous. Bos indicus, B O S I N D I C U S, Bos indicus ये क्या है आपका इंडिजिनस cattle है। उसके बाद हो जाएगा आपका Bos taurus, Bos taurus, B O S T A U R U S, इसको बोला जाता है विदेशी गोवंश या एग्जॉटिक cattle, ठीक है। उसके बाद दूसरा आ गया वो बुफेलो, बुफेलो आ गया आपका बुबेलस बुबेलिस, ठीक है, B U B A L U S, B U B A L I S, ठीक है। सीप, सीप मतलब भेड़, इसका आ जाएगा आपका O V I S, Ovis A R I E S, Aries, Ovis aries, इसका क्या होता है जूलॉजिकल नेम होता है सीप का। गोट, गोट में बकरी, उसको बोला जाता है कापरा हिपकस, कापरा हिपकस, ठीक है। अच्छा एक सेकेंड, अच्छे से स्क्रीन दिख नहीं रहा लगता है। Capra hircus, H I R C U S, Capra hircus, ठीक है, बकरी का हो जाएगा। इसके बाद हम आगे चलते हैं, आगे चलते हैं पांचवा नंबर में आपका हॉर्स, हॉर्स घोड़ा, H O R S E घोड़ा, इसका क्या हो जाएगा बायोलॉजिकल नाम घोड़ा और गधा, अच्छा दो ठो है ना, E Q double U C A B A double L U S, Equus के बोल केबेलस घोड़ा, इक्वस असीनस गधा। उसके बाद कैमल ऊँट हो जाएगा, वन हम्प कैमल और टू हम्प कैमल, मतलब दो दो किसी किसी कैमल में क्या होते हैं दो हम्प होते हैं और किसी में एक हम्प होता है, हम्प मतलब ठील, ठीक है। तो एक ठो है Camelus ड्रो dromedarius, Camelus dromedarius, C A M E L U S, Camelus dromedarius, D R O M E D A R I S, ये क्या है वन हम्प्ड कैमल का है। उसके बाद आपका टू हम्प्ड कैमल में हो जाएगा C A M E L U S Camelus B A C T R I A N U S Bactrianus, Bactrianus, two humped camel. Pig, pig मतलब सुअर, पिग मतलब सुअर, S U S S P P सुअर। उसके बाद डॉग कुत्ता, कुत्ता का बोला जाता है C A N I S Canis, F A M I L I A R I S फै फैमिली फैमिलीज, ठीक है। उसके बाद आपका animal_husbandry का डेफिनेशन दिया हुआ है। animal_husbandry का अर्थ है, animal_husbandry बोले तो पशुपालन ना, animal_husbandry बोले तो पशुपालन। animal_husbandry का अर्थ है पशुओं का प्रजनन करवाना, उनसे उत्पादन प्राप्त करना तथा उनकी देखभाल करना। इसी के अंतर्गत यह शाखा प्रजनन, ब्रीडिंग्स, खान पान, फीडिंग, प्रबंधन, managment. अच्छा, इसी के अंतर्गत यह शाखा प्रजनन, खान पान, प्रबंधन, प्रभावशाली रोग नियंत्रण तथा पशुओं से प्राप्त उत्पादों व उप उत्पादों आदि से सीधा संबंध रखती है। एक बेहतर व सुदृढ़ पशुपालक अच्छे सामाजिक व आर्थिक लाभ की ओर तेजी से बढ़ता है। इसके बाद आगे हो जाएगा पशु प्रबंधन, livestock management. Livestock बोले तो आर्थिक रूप से जो जिन पशुओं से हमें आर्थिक लाभ होता है उन्हें livestock के अंतर्गत रखा जाता है। तो livestock का managment कैसे करना है, पशुधन प्रबंधन, livestock managment के अंतर्गत पशुपालन की वे सभी उन्नत पद्धतियाँ शामिल की जाती हैं जो पशुधन से उचित उत्पादन व लाभ प्राप्त करने में सहायता करती हैं। जैसे प्रजनन करना, ब्रीडिंग्स, निष्कासन, निष्कासन बोले तो वीडिंग, वीडिंग, प्रजनन बोले तो ब्रीडिंग, ब्रीडिंग, ब्रीडिंग मतलब प्रजनन, ठीक है। इसके बाद फिर आता है क्या, निष्कासन, निष्कासन में वीडिंग, उसके बाद खान पान, खान पान मतलब फीडिंग व अन्य प्रबंधन managment. इसके साथ ही यह पशुधन से प्राप्त उत्पादों के जल्दी व उचित उपयोग से भी संबंध रखता है, ठीक है। इसके बाद आपका हो जाएगा आता है स्पष्ट है कि animal_husbandry व livestock managment एक दूसरे के पूरक हैं, अर्थात एक के बिना दूसरा अधूरा है, ठीक है। उसके बाद पशुओं का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ animal, पशुओं का क्या करना है अपने को वर्गीकरण करना है, ठीक है। तो इसमें वर्गीकरण में क्या करेंगे, पशुओं को उनके जुगाली करने मतलब रूमिनेंट्स, ठीक है, रूमिनेशन, रूमिनेशन जुगाली करना मतलब रूमिनेशन करने और पेट स्टमक की संरचना के आधार पर महत्वपूर्ण श्रेणियों में बांट सकते हैं निम्न प्रकार से। तो रूमिनेंट किनको बोला जाता है, इस श्रेणी के अंतर्गत वे पशु आते हैं जिनका पेट स्टमक निम्नलिखित चार भागों से मिलकर बना होता है। जिनका पेट चार भागों से मिलकर बना होता है उनसे रूमिनेंट्स के अंतर्गत रखा जाता है। रूमिनेंट्स के अंतर्गत जो आते हैं जीव, उनके पेट का चार भाग होता है। चार भाग में पहला भाग होता है आपका रूमेन, दूसरा होता है रेटिकुलम, और तीसरा होता है ओमेजम, और चौथा मतलब डी होता है एबोमेजम, ठीक है। एबोमेजम को ही ट्रू स्टमक बोला जाता है। एबोमेजम को चौथे भाग को क्या बोला जाता है, ट्रू स्टमक बोला जाता है, ठीक है। इसके उदाहरण है, देखिए अब रूमिनेंट्स के अंतर्गत कौन कौन से जीव आते हैं, cattle, गाय, पूरे गाय आ जाएंगे। उसके बाद आपका हो जाएगा बुफेलो, भैंस हो गया, सीप, भेड़ हो गया, गोट बकरी हो गया। उसके बाद नील गाय, नील गाय मतलब तो हिरण, ठीक है, जिराफ, जिराफ आदि, ये सब क्या आते हैं रूमिनेंट के अंतर्गत आते हैं। नॉन रूमिनेंट के अंतर्गत इस श्रेणी में वे पशु आते हैं जिनका पेट स्टमक चार भागों से मिलकर बना हुआ होता है, बल्कि बना हुआ नहीं होता। अच्छा, नॉन रूमिनेंट में इस श्रेणी में वे पशु आते हैं जिनका पेट चार भागों से मिलकर बना हुआ नहीं होता, बल्कि एक ही भाग होता है, जिसे हम लोग ट्रू स्टमक कहते हैं। इसके उदाहरण है हॉर्स, घोड़ा। घोड़ा में रूमिनेंट नहीं पाया जाता है, बल्कि इसमें केवल इसके स्टमक का एक ही भाग होता है। पिग सुअर हो गया, डॉग हो गया, कुत्ता हो गया, डंकी हो गया, गधा हो गया, एलिफेंट एलिफेंट हाथी हो गया, मंकी बंदर हो गया, रेबिट खरगोश आदि, ये सब क्या होते हैं, एक ही स्टमक वाले animal हैं, ठीक है। उसके बाद स्यूडो रूमिनेंट, स्यूडो रूमिनेंट इस श्रेणी के अंतर्गत केवल कैमे, कैमेलिडी फैमिली, कैमेलिडी फैमिली के ही पशु आते हैं जिनके पेट स्टमक, स्टमक ओमेजम अनुपस्थित होता है। वह केवल तीन ही भाग पाए जाते हैं जिन्हें C one, C two, C three कहते हैं, ठीक है। कितने भाग पाए जाते हैं? तीन ही भाग पाए जाते हैं, C one, C two, C three. उसमें ना क्या होता है कि जो ओमेजम जो होता है ना, ओमेजम अब्सेंट रहता है इनके पेट। फर्स्ट क्लास खत्म हो गया, आज सेकंड क्लास है। सेकंड क्लास का टाइटल देख लेते हैं क्या आज हमको पढ़ना है। सेकंड क्लास में क्या पढ़े हैं हम लोग। इसमें टाइटल लिखा है to study the different method of identification of farm animal. Farm animal मतलब to study the different method of identification of farm animal, ठीक है। चलिए पशुओं की पहचान करना हम लोग को आज पढ़ना है। तो इसमें क्या करना है, पशुओं को पहचान हम लोग क्यों करते हैं, इसमें लिखा है कि पर्पज, किस उद्देश्य से हम पशुओं की क्या करते हैं, पहचान करते हैं। तो the owner या फिर मैनेजर, जो किसानों का मैनेजर या ओनर होता है, should be able to identify each animal, मतलब अपने जानवरों को क्या करे वो पहचान सके इसके लिए, ठीक है। इसमें लिखा है, हिंदी में लिखा है कि जो ओनर है या फिर जो पशुओं का मैनेजर है या जो मालिक है, पशुपालक है, वो अपने पशुओं को पहचान सके, इसके लिए वो क्या करता है, IDENTIFICATION करता है अपने जानवरों में, ठीक है। दूसरा है पशुओं को चिन्हित करने से बहुत से तरीके आसान हो जाते हैं, जैसे टीकाकरण करना, बधियाकरण करना, गस्टेशन करना, ये सारे सब प्रक्रिया क्या होते हैं, आसान हो जाते हैं। पशुओं पर क्या करते हैं हम लोग, चिन्हित किए हुए रहते हैं तो, ठीक है। तीसरा पर्पज़ है कि पशुओं को खोने या चोरी हो जाने के मामले में सुलझाने में उनके पहचान में सहायक सिद्ध होता है, ठीक है। चौथा लिखा है पशुओं को चिन्हित करने से उनका बीमा कराना, पशुओं को चिन्हित करने से उनका बीमा कराना व पशु की मृत्यु पर बीमा की राशि प्राप्त करना आसान हो जाता है, ठीक है। आवारा पशु से घुल मिल जाने की स्थिति में क्या होता है, हम अपने पशु को छांट के बाहर निकाल सकते हैं, क्योंकि हम IDENTIFICATION कर रखे रहेंगे अपने जानवरों में, तो किसी भीड़ में हमारा जानवर चला जाएगा तो हम आसानी से पहचान कर निकाल सकेंगे, ठीक है। छठा नंबर में क्या है, अच्छे गुण वाले पशु को कोई बदल ना पाए। मान लीजिए हमारा कोई जानवर है, वो अच्छे क्वालिटी का है और कहीं भीड़ में चला गया और कोई अपना चेंज एक्सचेंज ना कर ले, इसके चलते हम क्या करेंगे, IDENTIFICATION में हमको हेल्प मिलेगा, ठीक है। चलिए इंग्लिश में देख लेते हैं एक बार। The owner manager should be able to identify each animal and to pro prove identification of satisfaction satisfaction of other. Third है for accurate recording of animal For treatment, A I, breedings, production production selection, allying etcetera, ठीक है। और उसके बाद फॉर फॉर इंश्योरेंस, इंश्योरेंस कराने वाला बात वही आ गया। It obviates dispute owner lost stolen और डिस्ट्रॉयड स्टॉक, ठीक है। उसके बाद this method of प्रक्रिया, हम लोग आइडेंटिफिकेशन किस प्रकार करेंगे, किस प्रक्रिया से हम करेंगे। तो सबसे पहले आपका ब्रीडिंग branding दिख रहा है। Branding the most common method of identification are branding. Branding branding को हम लोग हिंदी में क्या बोलेंगे, दागना, दागना, ठीक है। चलिए उसके बाद दूसरा हो जाएगा आपका tattuing, tattuing मतलब गोदना, ठीक है। उसके बाद ear_notchjng, ear_notchjng जो होता है क्या होता है, कान छेदना, ठीक है। उसके बाद ईयर tagging, ईयर tagging, एक सेकेंड ना, अच्छा ईयर tagging के पहले एक चीज़ और हमको जानना है, ईयर tagging, अच्छा हाँ ईयर गोदना हो गया। उसके बाद ear_notchjng, ear_notchjng का मतलब होता है कान कतरना, E A R N O T C H I N G, ear notching, ear notching का मतलब होता है कान कतरना। और ईयर tagging अलग चीज़ है, E A R T A double G I N G, ear tagging मतलब कान छेदना होता है। और पांचवा है आपका नेक चिंग, नेकचिंग, नेकचिंग मतलब गले में क्या करना, गले, गले में कुछ नेकचिंग, नेकचिंग मतलब गले में कुछ टांगना लटकाना, बेल्ट वगैरह, ठीक है। छठवां होता है सींग या खुर में कलर करना, सींग या खुर में कलर करना। सातवां होता है कलर मार्किंग, कलर मार्किंग। उसके बाद आठवां है लेगर, लेग रिंग्स, लेग रिंग्स मतलब पैर में क्या करना, कुछ, कुछ पहना देना, उनको कहना चाहिए, पैर में किसी प्रकार का रिंग डाल देना, ठीक है, जैसे छल्ले उल्ले कुछ होते हैं इस टाइप से। उसके बाद नौवां है आपका टेल में बेल्ट डालना, मतलब पूंछ में कुछ घंटी टाइप को बांध देना, पूंछ में घंटी वगैरह कुछ बांधना, ठीक ना। उसके बाद दसवां है आपका लेग बैंड्स, लेग बैंड्स या फिर इसी को क्या बोलते हैं, रिंग बेल्ट, रिंग बैंड्स, ठीक है, लेग बैंड्स या फिर रिंग बैंड्स इसको बोला जाता है, ठीक है। तो चलिए हम प्रक्रिया देखते हैं कि हम किस प्रकार से करेंगे। branding की प्रक्रिया जो करेंगे, branding जो होता है उसको हम लोग एक तो हॉट आयरन branding से करेंगे, या तो केमिकल branding, या तो फिर फ्रिज branding. तीन प्रकार है इसमें branding के अंतर्गत, hot iron branding, chemical branding और फ्रिज branding, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं हॉट आयरन branding, ठीक है। पहले तो ये जानना होगा कि branding क्या है, ठीक है। तो branding वो तरीका है जिसमें कोई भी अक्षर, नंबर या अन्य कोई निशान पशु के शरीर पर दाग दिया जाता है। क्या किया जाता है? branding वो तरीका है जिसमें कोई भी अक्षर, नंबर या अन्य कोई निशान पशु के शरीर पर दाग दिया जाता है। branding के काम में लिए जाने वाला उपकरण जो होता है वो कॉपर या फिर आयरन का बना होता है, ठीक है। पिछले पैरों पर जांघ के नीचे यह प्रक्रिया किया जाता है। अब देखते हैं हम लोग फर्स्ट हॉट आयरन branding. इस प्रक्रिया में जानवर को सबसे पहले क्या करते हैं, बांध कर अपने काबू में करते हैं। फिर क्या करते हैं, जिस जगह पर हमको branding करना है उस जगह को अच्छी तरह से साफ करेंगे। साफ करने के लिए हम लोग थिनर का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर स्प्रिट का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आयरन को क्या करेंगे, गरम करना है। गरम कब तक करेंगे, जब तक कि वह लाल ना हो जाए, लाल होते तक गरम करना है। उसके बाद branding साइट के पास थोड़ा दबाव देते हुए, मतलब जिस जगह पर हमको branding करना है उस जगह पर थोड़ा सा दबाव डालते हुए हम क्या करेंगे, कुछ समय के लिए रख देंगे, ठीक है। अब कुछ समय के लिए मतलब तीन सेकंड, इससे ज़्यादा नहीं रखना है, ठीक है। मात्र तीन सेकंड के लिए रख देना है, हल्का सा दबाव बनाते हुए, उस जिससे उस स्किन के पास उस निशान का आकार बन जाता है, ठीक है। जिस निशान के बारे में हम बात कर रहे हैं, जिस निशान को हम लोग को बनाना होता है, branding करना होता है, उस निशान का चिन्ह क्या हो जाता है, बन जाता है वहाँ पर। तो बने हुए अब क्या होता है, वहाँ पर घाव हो जाएगा। बने हुए घाव पर कुछ दिनों के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक में क्या, एंटीबायोटिक पॉइंटमेंट, पॉइंटमेंट या फिर कोशन लगाते हैं, ठीक है, जिससे कि उसका जो घाव हुआ है वो क्या हो जाए, आसानी से ठीक हो जाए, आगे ना बढ़े उनका बीमारी उस टाइप का, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग यहाँ पर कमियाँ, कमियाँ क्या है, कमियाँ मतलब प्रॉब्लम क्या है इसमें, हॉट आयरन branding करने में प्रॉब्लम क्या है, ठीक ना। हॉट आयरन branding में प्रॉब्लम क्या है। प्रोड्यूसर यहाँ पर लिखा है, देखो, producer sets of branding iron are used comprising figure of zero to nine and letter A to Z, मतलब ए से जेड तक, जीरो से नौ तक कुछ भी अक्षर हम लोग branding के रूप में जो लोहा इस्तेमाल करते हैं उसमें डाल सकते हैं, वो बोल रहा है। उसके बाद desired iron is heated by bright red, मतलब लाल होते तक गर्म करना है। The animal must be properly secured, मतलब जानवर को हम लोग को अच्छे से काबू में कर लेना है पहले। उसके बाद bright red branding iron is applied on the skin on the side of thigh with light, मतलब ब्राइट मतलब चमक, लाल चमकता हुआ branding आयरन, branding आयरन मतलब लोहे का, is applied on this skin on the side of thigh with less pressure of not move, मतलब तीन सेकंड के लिए उसको बॉडी में रखना है अगर लाल लाल गर्म हुए लोहे को या तो कॉपर को, ठीक है। ए लिटिल मस्टर्ड ऑयल, अच्छा a little mustard oil in zinc oxide may be smeared over the burn to encourage healing, ठीक है। मतलब क्या करना चाहिए, मस्टर्ड ऑयल या फिर जिंक ऑक्साइड को क्या कर सकते हैं वहाँ पर हम लोग लगा सकते हैं जहाँ पर हमने वो घाव होने जैसा हुआ है वहाँ पर, ठीक है। इसके बाद अब हम देखेंगे कमियाँ, क्या क्या कमियाँ हैं इस टाइप के हॉट आयरन branding करने से, कमियाँ क्या क्या हैं, ठीक है। इसमें कमियाँ में लिखा है, अब अच्छा ये जो हॉट आयरन branding की प्रक्रिया है, हम लोग इसको कैट, cattle, बफेलो, हॉर्स, ये सब ऑक्स, ये सब बड़े जानवरों में यूज करते हैं, छोटे जानवरों में इसका यूज नहीं किया जाता है। कमियाँ इसमें है तो जले तो उसका केयर करना पड़ेगा, अगर कभी जल जाता है, हम तीन सेकंड की जगह थोड़ा ज़्यादा रख देते हैं या तो तीन ही सेकंड में कुछ ज़्यादा जल जाता है तो उनको केयर करना पड़ता है, हमको एंटीबायोटिक देना पड़ता है, एंटीसेप्टिक ये सब देना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद उसका दूसरा क्या होता है, रेट गिर जाता है। किसी भी जानवर को अगर हम बेचना चाहते हैं तो उसका क्या होता है, रेट गिर जाता है, घट जाता है उसके चलते, वो दागी के चलते उसके बॉडी में पड़ जाता है। तो केमिकल, केमिकल branding जो होता है, केमिकल branding, अच्छा हाँ सेकंड में हम पहुंच गए अब, केमिकल branding बी नंबर, ठीक है। प्रोसेस क्या है, same sets of branding iron can be used, ठीक है। The iron should be dipped in the branding ink, extra ink dried off wet iron applied on the skin, ठीक है। चलो हिंदी में देखते हैं क्या लिखा है कि केमिकल branding में लिखा है केमिकल डाला जाता है कुल मिलाकर उसमें, ठीक है, केमिकल डाला जाता है, क्या क्या उसमें केमिकल डालना पड़ेगा आपको। Same at branding iron can be used, the iron should be dipped in the branding ink, ink डाला जाता है, extra ink dried off wet iron applied on the skin, ठीक है। चलो हो गया। उसके बाद फ्रीज branding देखते हैं। फ्रीज branding या फिर इसको इसी को क्या बोलता है, क्रायो branding, क्रायो branding इसी को बोला जाता है, फ्रीज branding या फिर cryo branding. Produce project प्रोसीडर, प्रोसीडर, ठीक है। इसमें क्या लिखा है, ये आपका this, this procedure lives, leaves we a white brand mark therefore more effective for animal with black coat. मतलब इसमें प्रक्रिया क्या लिखा है, सीधा देखो फ्रीज वाला जो होता है, फ्रीज branding वाला या तो क्रायो branding इसी को बोला जाता है। इसका उपयोग हम, अ, जानवर जो काले रंग के जानवर होते हैं उनमें इसका इस्तेमाल किया जाता है, animal में करते हैं, ठीक है। यह वाइट कलर का रंग देता है, ठीक है। Liquid, liquid nitrite, liquid nitrite का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। लिक्विड नाइट्राइट का इस्तेमाल करते हैं काले कलर के जानवरों में, अ, फ्रीज ब्रीडिंग या क्रायो branding का इस्तेमाल किया जाता है। यह वाइट कलर का कलर देता है, ठीक है। उसके बाद हम सीधे आगे चलते हैं। इसमें लिखा है, अ, the surface should be preferably unclipped, cleaned, soaked with alcohol और constant contact time vary varies from five to twenty second, newborn to adult cattle, ठीक है। उसके बाद tattuing देखते हैं। दूसरा नंबर में क्या है, tattuing, tattuing, ठीक है। tattuing में क्या करना पड़ेगा अपने को, tattuing में लिखा है काल्फ, काल्फ मतलब बछड़ा या फिर पिगले, पिगलेट, पिगलेट मतलब सुअर का बच्चा में ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अच्छा, tattuing का काम क्या होता है, काल्फ मतलब गाय के, उम, छोटे बछड़े को बोला जाता है और पिगलेट सुअर का बच्चा को बोला जाता है। तो इसमें ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है ये tattuing की प्रक्रिया। tattuing में होता है आपका forceps, tattooing, zinc letter, zinc letter figure, letter या तो फिगर को हम क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं कि ज़रूरत पड़ती है। जी, जहाँ पर भी टैटू करना रहता है, जहाँ पर भी टैटू करना रहता है उसको अच्छे से साबुन पानी से क्या करते हैं, पहले धोते हैं, फिर पोंछते हैं अच्छे से, उसके बाद tattuing, tattuing फोरसेप की मदद से टैटू करना है। tattuing फोरसेप कहीं पर ना कहीं पर इसमें भी इंग्लिश में लिखा होगा। It is done with the help of tattooing set comprising of a tattooing forceps. ये देखो tattuing फोरसेप लिखा है, tattooing ink and a series of letters with figure. The part of be tattooed, tattooed should be thoroughly scrubbed with soap and water, then wiped Wiped dry and scrubbed with spirit to remove grease, ठीक है। उसके बाद tattuing ink is lie liberally applied over the part, ठीक है। Affix affix the desired number of figure to the tattuing forceps, press the jaw of forceps firmly over the part of ear to be tattooed, rub some more ink into the tattooed punctures. चलो ठीक है, हिंदी में जो बताया वो ज़्यादा बेटर समझ में आएगा इंग्लिश से मेरे ख्याल से। बाकी tagging देख लेते हैं। tagging क्या है? tagging, टैग करना, टैग, tagging, tagging मतलब यह tagging हम मोस्टली स्मॉल reuminants में करते हैं, जैसे कि सीप, सीप मतलब भेड़, बकरी। यह टैग एल्युमिनियम या प्लास्टिक से बना होता है। यह टैग दो टाइप का बना होता है, कान में छेद हो या फिर सेल्फ ईयर्सिंग नॉन पर्सिंग, मतलब इसमें दो प्रकार का होता है। एक तो कान को छेदना पड़ता है, डायरेक्ट छेद कर हम लगा सकते हैं, और दूसरा एक होता है जिसमें पहले से छेदा हुआ कान रहता है तो उसमें क्या करते हैं हम लोग पहना देते हैं, ठीक है। इसी को बोला गया है tagging, tagging, ठीक है। हम लोग क्या कहते हैं, बकरी भेड़ ये सब में reuminants होना चाहिए और छोटे होना चाहिए, स्मॉल reuminants में इसका उपयोग किया जाता है। प्लास्टिक का या तो एल्युमिनियम का होता है, दो प्रकार का होता है। एक होता है नॉन, नॉन पियर्सिंग, मतलब कान को छेदना पड़ता है इसमें, और जो होता है सेल्फ ईयर्सिंग मतलब जो छेदा हुआ रहता है उसमें डायरेक्ट पहना दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक चैन में चैन या निशान नंबर बांधा जाता है। नेक चैन मतलब, अच्छा tagging इसमें लिखा है, देखो tagging में लिखा है कि ear tag made up of light metal और hand plastic can be fixed with the help of ear tag applicator और tagging फोर्सेप। tagging फोर्सेप या तो फिर उसको क्या बोला जाता है, tag applicator, T A G A double P L I C A T O R, ठीक है। इसके बाद लगता है mostly used for sheep, goat and young animal and also for adult animal Specially for insurance purpose. Mostly हम इसका यूज कब करते हैं? सीप गोट में, सीप में, सीप गोट में और and young animal and also for adult animal, specially for insurance purpose. Insurance करने के लिए अपने जानवरों को पहचानने के लिए हम लोग इसको क्या करते हैं, यूज करते हैं। There are two type of tag, self piercing type and non piercing type. मतलब दो प्रकार का होता है टैग, सेल्फ पियर्सिंग टाइप और non piercing type. In non, non piercing type tag a hole a made with a tag punch, tag punch और पेन नाइफ, ठीक है। उसके बाद self piercing type is fixed on a, on ear with tag applicator, ठीक है। चलो इसके बाद हम देखते हैं छठवां नंबर का लिखा है, each tag have two parts, one is having a नाल which it is known as male part, another having a hole is known as female part. Both part are placed in the applicator, then applicator is passed family firmly. उसके बाद ear_notchjng, ear_notchjng देख लेते हैं। ear_notchjng क्या है? कान को कतरना। ear_notchjng मतलब कतरना, ठीक है। यह पिगलेट में करते हैं। इस टाइप का काम किसमें हम लोग करते हैं? पिगलेट में। इसमें क्या करते हैं? ear_notchjng मतलब कान को क्या किया जाता है, नोच, कान को कतरा जाता है, कान को कतरा जाता है पिगलेट में, सुअर के बच्चे में। खूर, हम्म, अच्छा ear_notchjng हो गया। ear_notchjng कुछ खास नहीं है, बस सुअर के बच्चे में इसके। This method is mainly used for pigs and sheep. Pigs मतलब सीप, सीप मतलब, हम्म, भेड़ में भी कर सकते हैं हम लोग और सुअर में भी कर सकते हैं। It comprise cutting notches at the spaces placed along the border of ear with the help of scissors. कैंची की सहायता से। सीजर मतलब कैंची, का पता कुछ काटने वाला होगा इसे कुछ। A notch, a notch, a notch represent a number depending upon its location, whether in top or end of the ear and also in which it is, ठीक है। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। गले का पट्टा में हम सीधे पहुंच जाते हैं। अब ये आपका हो गया ear_notchjng। ear_notchjng समझ गए, सुअर के बच्चे में या तो भेड़ के बच्चे में कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। और आपको खुर व सींग में निशान बनाना, पशु के शरीर व किसी, पशु के शरीर या किसी भी तरह का रंग लगा देते हैं जिससे उसकी पहचान इजी हो जाए।
लेग रिंग्स, घुंघरू, पैर में घुंघरू। लेग रिंग्स रिंग्स के अंतर्गत क्या करते हैं, पैर में घुंघरू और पूंछ में घंटी, पूंछ में घंटी बांधना। और poultry, poultry में क्या लिखा है, poultry बैंड्स, poultry बैंड्स, इसमें क्या होता है, विंग बैंड्स और लेग बैंड्स, मतलब पंख में लगाना और पैर में भी लगा सकते हैं, दोनों ऑप्शन रहता है poultry बैंड्स में, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं ये आपका गले में, इसमें लिखता है कि गले की चैन या पट्टा, यह तरीका लगभग सभी प्रकार के पशुओं में काम में लिया जा सकता है। यह भी एक अस्थायी तरीका है जिसमें पशु की गर्दन के चारों तरफ कोई चैन, बेल्ट, पट्टा बांध देते हैं। इसे बांधते समय यह ध्यान रखना चाहिए कि न तो यह ज़्यादा ढीली रहे और न ही ज़्यादा कसा हुआ रहे। इस तरीके में चैन या पट्टे पर किसी प्रकार का निशान, नंबर या घंटी आदि बांध देते हैं, जिससे पशुओं के पहचानने में आसानी होती है, ठीक है। इसके बाद आपका आ गया खुर सींग का निशान बनाना, जो मैं अभी पढ़ चुका हूँ एक बार। इस तरीके में इच्छित निशान को गर्म करके घोड़े के खुर या cattle के सींग पर लगा देते हैं, जिससे वह निशान बन जाता है, जिसकी सहायता से लंबे समय तक पशु की पहचान कर सकते हैं। परंतु यह निशान धीरे धीरे हल्का व धुंधला हो जाता है, हल्का मिट जाता है धीरे धीरे, है ना। मिटता क्या है, कारण क्या जानते हो कि निशान को गर्म करके घोड़े के खुर में लगाया जाता है। यार खुर में कितना निशान रहेगा, है सींग में लगा दोगे, खुर में लगा दोगे, खुर में टिकेगा ही नहीं ज़्यादा समय तक, है लंबे समय तक नहीं रह सकता है, ठीक है, धीरे धीरे मिट जाता है। रंगीन धब्बे ये क्या होता है, इस तरीके में पशु के शरीर पर किसी भी तरह का रंग लगा देते हैं जिससे उसकी पहचान की जा सके। जैसे भेड़ व मुर्गियों में समूह में एक ही तरह का रंग लगाकर उनकी पहचान की जा सकती है। पैरों में छल्ले बांधकर कुछ लोग क्या करते हैं, लेग रिंग्स बांध देते हैं, धातु के बने हुए गोल छल्ले पहना देते हैं जिनमें घुंघरू भी हो सकता है, ठीक है। उसके बाद कभी कभी उन छल्लों पर नंबर भी लिखे हो सकते हैं। पूंछ की घंटी, टेल बेल, पूंछ की घंटी मतलब टेल बेल, पूंछ हो गया, बेल मतलब घंटी है, पूंछ में घंटी। कभी कभी पशु की पूंछ पर घंटी या टैग बांधकर भी पशु की पहचान में मदद ली जा सकती है, ठीक है। उसके बाद poultry, poultry समझ में आ रहा है, poultry के अंडे से बाहर आने, poultry के अंडे से बाहर आने के एक दो दिन के बाद उसके फीदर्स, फीदर्स मतलब फीदर्स पर एल्युमिनियम धातु या प्लास्टिक के हल्के टैग लगा देते हैं, जिस जिन्हें विंग टैग्स कहते हैं। वह इन पर कोई लेटर, नंबर या निशान अंकित होता है जिससे poultry की पहचान की जा सके। इसके बाद poultry के परिपक्व हो जाने पर विंग टैग हटा देते हैं। तो उनके पैरों में एल्युमिनियम या प्लास्टिक के हल्के टैग लगा देते हैं जिन्हें लेग बैंड्स कहते हैं। अच्छा, विंग बैंड्स और लेग बैंड्स समझ में आ रहा है। विंग विंग बैंड्स कब लगाएंगे, जब वह बचपन में, जब अंडे से चूजा निकल जाएगा, उसके बाद एक दो दिन के बाद उसके हम लोग पंख में क्या कर देंगे, tagging कर देंगे, विंग टैग, विंग टैग और हल्के प्लास्टिक हल्के टैग लगा देते हैं। उसके बाद जब वो बड़ा हो जाता है, मैच्योर हो जाता है, तब हम उसको क्या करते हैं, विंग टैग्स को हटा करके उसके पैर में हम लोग लेग बैंड लगा देते हैं। इन पैरों पर कुछ भी हम लेटर, नंबर या फिर अंकित निशान होता है जिससे poultry की पहचान की जा सके, ठीक है। चलिए ये वाला चैप्टर हमारा कंप्लीट हुआ। ये फिगर आपको दिख रहा होगा, हॉट आयरन branding का यह फिगर है, ठीक है, इसको देख सकते हैं। और आइडेंटिफिकेशन और practical थ्योरी दोनों में भी ध्यान रखना होगा, ठीक है। चलिए ये फिगर जो दिख रहा है आपको, यह है ear tagging applicator, ear tagging applicator, ठीक है। ये है आपका tattuing फोरसेप, tattuing फोरसेप का पिक्चर आप देख रहे हैं, tattuing फोरसेप, ठीक है। जो फिगर हमने अभी आपको दिखाया उसे practical में भी ध्यान रखना, ठीक है। चलिए हम आज नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। ये लिखा है नेम, साइंटिफिक नेम, जिसमें साइंटिफिक नेम लिखा है और उसका इंक्यूबेशन पीरियड, इंक्यूबेशन पीरियड मतलब गर्भावस्था, गर्भकाल, ठीक है। चिकन जो होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, chicken, Gallus domesticus, G A double L U S, Gallus, D O M E S T I C U S, domesticus, इसका क्या होता है, इंक्यूबेशन पीरियड जो होता है ट्वेंटी वन डेज, इक्कीस दिन होता है। डक के केस में अगर हम लोग देखें डी you see के डक, इसका होता है anus, A N A S anus, P L A T Y R H Y N C H O S, platyr, platyrhynchus, platyr, platyrhynchus, ठीक है, एनस प्लेटिरिंकस। डक का जो होता है इसका एक इंक्यूबेशन पीरियड होता है अट्ठाईस दिन का, ठीक है। इसके बाद होता है आपका turkey, T U R K U I, turkey, turkey को क्या बोलता है, M E L E A G R I S, Meleagris gallopavo, ठीक है। ये होता है आपका अट्ठाईस दिन इसका समय होता है। उसके बाद ये है आपका Guinea fowl, Guinea fowl, G U I N E A F O W L, ये होता है आपका न्यूमिडा, न्यूमिडा मेलग्रीस, इसका आपका अट्ठाईस दिन होता है। उसके बाद goose, anser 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 goose लिखा है, इसका अट्ठाईस दिन होता है। उसके बाद जापानीज कोयल, जापानीज कोयल को क्या बोलते हैं, कोटर्निक्स, कोटर्निक्स जापानिका, जापानिका, कोटर्निक्स, कोटर, कोटर्निक्स कोटर्निक्स जापानिका, ये हो जाता है चौदह से सत्रह दिन का इंक्यूबेशन पीरियड होता है। उसके बाद बॉब वाइट क्वेल, ये होता है कोलिनस बिर बिर्जिनियनस बर्गिनियस, ठीक है, इसका होता है तेईस से चौबीस दिन। उसका ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच जो होता है स्ट्रूथिस कैमेलस, ये forty two days. Emu, emu क्या होता है? ड्रो ड्रोमियस नवावो लांडी, फिर समझ में नहीं आ रहा है मेरे को, ये पढ़ा नहीं हो कभी ना इसलिए। पिजन ये क्या होता है? कबूतर ना, पिजन कबूतर ना, Columba Columbia, C O L U M B A C O L U M B I A, इसका सेवनटीन डेज होता है, ठीक है। चलिए खैर छोड़ते हैं इसको, उतना इम्पोर्टेंट मुझे लग नहीं रहा है और मैंने पढ़ा नहीं कभी ना, मेन प्रॉब्लम बस इतना ही है इसमें। चलिए आगे देखते हैं, इसमें ब्रीड्स लिखा है। ब्रीड्स, ब्रीड्स को क्या करिए, परिभाषित कीजिए, डेफिनेशन बताइए, कह सकता है ऐसा। B R double E D breed मतलब प्रजाति, ठीक है। तो बर्ड्स का ऐसा ग्रुप जिसमें उसका शेप, साइज और कलर एक प्रकार के लक्षण प्रदर्शित कर रहे हों, सिमिलर हों, उसे ब्रीड कहते हैं, ठीक है। हम यहाँ पर poultry को लेकर पढ़ रहे हैं तो यही ब्रीड्स आपका शब्द जो है animal में भी लागू हो जाएगा। ब्रीड्स मतलब वही होगा कि ब्रीड्स का ऐसा ग्रुप जिसमें उसका शेप, साइज और कलर और करेक्टर, करेक्टरिस्टिक्स सिमिलर हों, उसे ब्रीड कहते हैं, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल में हम क्या देख सकते हैं, यहाँ पर लेग हॉर्न देख सकते हैं, कॉर्निक्स देख सकते हैं, ये सब क्या है, एक ही ब्रीड्स के हैं, ठीक है। उसके बाद आगे देखते हैं क्लास। क्लास में क्या होता है, बर्ड्स के ब्रीड्स जो एक एक पर्टिकुलर या स्पेसिफिक जियोग्राफिकल एरिया में बनते हैं, ठीक है। क्या होता है, ब्रीड्स के क्लास के अंदर क्या होगा, ब्रीड्स के ब्रीड्स जो एक particular area specific geographical area में बनते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, एक ही क्लास के अंतर्गत है ऐसा कहा जाता है। जैसे asiatic_class, ठीक है, asiatic_class, फिर हो जाएगा आपका आ, अच्छा asiatic_class के अंतर्गत आपका ब्रह्मा, कोचिंग, लॉन्ग सोन ये सब आता है। उसके बाद इंडियन क्लास हो जाएगा आपका एसएल, कड़कनाथ एंड क्लास वन, बुसरा मीन्स ये सब होता है। जैसे american_class हो जाएगा आपका, उसके बाद asiatic_class हो जाएगा, उसके बाद meditorian_class हो जाएगा, उसके बाद english_class हो जाएगा। चार प्रकार का क्लास यहाँ पर बताया गया है। तो मेडिटेरियन के अंतर्गत क्या आता है आपका, देखो वेराइटी, ब्रीड्स का सब डिवीजन जिसे हम ब्रीड्स को पहचान सकते हैं उसको वेराइटी कहते हैं, ठीक है। वेराइटी क्या होगा, ब्रीड्स का सब डिवीजन जिससे हम ब्रीड को पहचान सकें, ठीक है। चलिए हम चिकन को जैसे मान के चलिए बांट के देखते हैं एक बार। चिकन को आपका एम एल ए यहाँ पर लिखता है, ठीक है। यूटिलिटी, यूटिलिटी और हो जाएगा आपका ओरिजिन, ठीक है। दो भाग में बांटते हैं चिकन को, तो एम एल ए यहाँ पर यूटिलिटी में लिखता है, ठीक है। तो एग उत्पादन हेतु, उसके बाद एग उत्पादन हेतु क्या होता है, मिनोरका, मिनोरका। उसके बाद बी क्या हो जाएगा, लेग हॉर्न, ठीक है। सी क्या हो जाएगा, अंडलयूजियन। उसके बाद एनकोना, एनकोना, ठीक है। ये एग उत्पादन के उद्देश्य से हम क्या करते हैं, इसका उत्पादन करते हैं। एम फॉर मिनोरका और लेग हॉर्न और एंडोलीजियन, उसके बाद एंसियन, एंसियोना, ठीक है। उसके बाद दूसरा क्या है आपका, मीट टाइप, मतलब मांस उत्पादन के उद्देश्य से, मांस उत्पादन के उद्देश्य से। तो इसमें क्या होता है आपका, COSA, C O S A, C O R N I S H, Cornish, ठीक है। बी हो जाएगा और पी, ऑर्पिंगटन, ऑर्पिंगटन। सी क्या हो जाएगा, ससेक्स, और डी क्या हो जाएगा, ऑस्ट्रेलियॉर्प। उसके बाद थर्ड हो जाएगा आपका डुअल आर आई आर, ठीक है। ये है आपका यूटिलिटी के अंतर्गत। उसके बाद ओरिजिन, english_class, ओरिजिन में क्या होगा, english_class. इसमें देखते हैं ए लिखा है कॉर्निश, कॉर्निश, बी लिखा है ऑर्पिंगटन, सी लिखा है पिग। उसके बाद दूसरा आ गया आपका meditorian_class, इसमें है मिनोरका, लेगहॉर्न एंड एलिजियन। उसके बाद थर्ड हो जाएगा american_class, इसमें आर आई आर, उसके बाद प्लेनो न्यू हैम हैम्पशर, ठीक है, ये सब है आपका ओरिजिन के अंतर्गत आएगा। और इसका और आगे ये जाएगा आपको किसका, तीसरा का डुअल वाला जो है ये थोड़ा और आगे जाएगा तो क्या आ जाएगा आपका, प्लेमाउथ रोका न्यू हैम्पशायर और Y and the game type हो जाएगा और असील हो गया, ठीक। उसके बाद ब्रह्म, ब्रह्मा एक होता है, ब्रह्मा ए asiatic_class के अंतर्गत है, ब्रह्मा कोचिंग, कोचिन और कैंग, कैंगसन, कैंगसन, ठीक है। चलिए ठीक है, इसके बाद हम लोग थोड़ा सा आगे है, एक बार पिक से देख लेते हैं अच्छे से आपका क्या आ, मतलब, अच्छा हाँ, पिक से पता चलेगा। कुक्कुट की प्रमुख प्रजातियाँ समान आकार, रंग, रूप, व्यवहार एवं उत्पादन वाले कुक्कुट के समूह को प्रजाति कहते हैं। प्रत्येक प्रजाति में अनेक किस्में होती हैं। किस्म को विशेष रंग अथवा कलगी के आकार इत्यादि से पहचाना जा सकता है। किस्म के अंतर्गत स्ट्रेन अथवा लाइन कहते हैं। इन्हें उप किस्म कहा जाता है। प्रत्येक किस्म अंतर्गत उप किस्म पाई जाती है। पूरे विश्व में पाई जाने वाले मुर्गी की प्रजाति का मूल रूप से चार वर्गों में विभाजित किया गया है। अमेरिकन वर्ग जिसे कहते हैं Plymouth Rock, R I R, New Hampshire, ठीक है, प्लाईमाउथ रॉक, उसके बाद आर आई आर, उसके बाद न्यू हैम्पशायर, उसके बाद एशिया, एशियाई, एशियाई संवर्ग में आ जाएगा जैसे ब्रह्मा कोचिंग हो गया, कोचिन, ठीक है। उसके बाद भूमध्य रेखीय संवर्ग में जैसे मिनोरका, ले, लेघॉर्न हो गया, अंग्रेजी संवर्ग में कॉर्निश, ऑस्ट्रेलार्प हो गया, ये सब देखिए कुक्कुट की विभिन्न प्रजातियाँ, ठीक है। अब कुक्कुट की विभिन्न प्रजातियों में आगे मुर्गे को भारतीय प्रजातियों में मुख्य रूप से असील, वर्षा, चिटगोंग एवं कड़कनाथ इत्यादि आती हैं। छत्तीसगढ़ में बस्तर एवं आसपास के इलाकों में असील प्रजाति तथा मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले के आसपास कड़कनाथ प्रजाति की मुर्गियां बहुत आयत में पाई जाती हैं। इनका संक्षिप्त विवरण प्रस्तुत किया जा रहा है, ठीक है। असील यह प्रजाति अपने बड़े आकार, लंबी मजबूत टांग, लंबी गर्दन एवं छोटे आकार की धारदार चोंच के लिए जानी जाती है। वयस्क नर का वजन चार से पाँच किलोग्राम तथा मादा का वजन तीन से चार किलोग्राम तक होता है, ठीक है। इसके बाद हो जाएगा आपका यह प्रजाति मांस के लिए तथा विशिष्ट स्वाद के लिए प्रसिद्ध है। उसके बाद कड़कनाथ हो जाएगा ब नंबर में। इससे काला मांसी भी कहा जाता है क्योंकि इसके पूरे शरीर, इसके पूरे शरीर पैरों एवं पैरों, परों एवं पैरों के साथ साथ मांस का रंग भी काला होता है। इसके वयस्क नर का वजन औसतन डेढ़ किलो जबकि मादा का वजन एक किलो होता है। यह प्रजाति मांस के विशिष्ट स्वाद एवं औषधीय विशिष्ट स्वाद तथा औषधीय गुणों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है।
चलिए एक नज़र इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा। इसमें लिखा है कि इस समय विश्व में संभवतः साठ से भी अधिक कुक्कुट की जातियाँ उपस्थित हैं, परंतु आर्थिक दृष्टि से सभी समान रूप से उपयोगी नहीं है। इसकी मुख्य नस्लों का विभाजन दो आधारों को मानकर कर सकते हैं, वे निम्नलिखित हैं। उपयोगिता के आधार पर इनमें मुर्गियों को चार वर्गों में विभाजित किया जाता है। अधिक अंडों के लिए, अधिक मांस के लिए, अंडा तथा मांस दोनों के लिए, मनोरंजन के लिए। तो अधिक अंडों के लिए व्हाइट लेगहार्न, ब्लैक मोनार्का, एनकोना, ये सब क्या हो जाता है आपका अधिक अंडों के लिए उत्पादन किया जाता है। लेगहार्न हो गया, मोनार्का हो गया, एनकोना, एम एल ए, ठीक है, लेगहार्न, मोनार्का और आपका एनकोना, एम एल ए, अधिक अंडों के लिए। अधिक मांस के लिए Aseel, Chittagong, Brahma, Cochin, Cornish, Jersey, Giants इत्यादि, ये सब हो गया अधिक मांस के लिए। अंडा तथा मांस दोनों के लिए Rhode Island Red, New Hampshire, Australorp, Plymouth Rock, Orpington, Bastard इत्यादि हो गया, ठीक है। उसके मनोरंजन के लिए बंटम, पॉलिश, हेमवर्ग। इसके बाद निवास स्थान के आधार पर, इसके आधार पर मुर्गियों को पांच वर्गों में विभाजित किया जाता है। भारतीय जातियाँ हो गया आपका, एशियाई जातियाँ हैं, उसके बाद यूरोपीय भूमध्य सागरीय जातियाँ, इंग्लिश जातियाँ, अमेरिकन जातियाँ, ठीक है। चलिए भारतीय जातियाँ में क्या होता है, इनमें वे मुर्गियाँ आती हैं जिनका उत्पत्ति स्थान भारत माना जाता है। ये सभी मुर्गियाँ मुर्गियों कम अंडे देने वाली, पचास साठ अंडे, प्रायः अंडे से चूजा पैदा करने वाली, पालतू, धीमी गति से बढ़ने वाला तथा मजबूत होती हैं। मांस अधिक स्वाद युक्त होता है तथा देखने में आकर्षक लगती है। इनमें असील, चितगोंग, बसरा तथा घेघस प्रमुख जातियां हैं। इसके अलावा कड़कनाथ, बसरा, लाबस, टेनिस, कश्मीरी, फगरोला, कश्मीर, फगरोला, काला हस्ती इत्यादि ये सब क्या है जातियाँ हैं। असील, असील देख रहे हैं यहाँ पर, यह भारत की अपनी प्रमुख जाति है। यह लड़ने में सर्वोपरि है। इसके नर का भार साढ़े चार किलो तथा मादा का भार साढ़े तीन किलो होता है। चेहरे की बनावट लंबाई लिए देखने में आकर्षक होती है। चितगोंग होता है एक तो चितगोंग लमसम तो असील से मैच कर रहा है, देखते हैं क्या अंतर है इसमें। इनको चटगांव या मलाया के नाम से भी जाना जाता है। इसके मुर्गे का शरीर भार लगभग साढ़े चार किलो तथा मुर्गी का भार, मतलब मुर्गा साढ़े चार किलो का और मुर्गी का भार साढ़े तीन किलो होता है। इसके शरीर का रंग प्राय हल्का पीला तथा सुनहरा होता है। तो अंतर क्या है देखो, साढ़े चार किलो असील को बता रहा है मेल को, फीमेल मतलब मुर्गी को साढ़े तीन किलोमीटर, साढ़े तीन किलोग्राम। तो ये भी तो साढ़े चार और साढ़े तीन, चितगोंग और असील का वजन में तो कोई अंतर है ही नहीं है, ठीक ना।
अब देखते हैं बसरा। बसरा में इसके नर का वजन साढ़े तीन, ये घट गया, और मादा का वजन अढ़ाई किलो। ये आपका बसरा जो है वो घट गया। ये कहाँ सा है, डिटेल तो बताया भी नहीं है बसरा के बारे में। चलिए ठीक है, घेघस के बारे में देखते हैं। घेघस, ठीक है, यह भारी शरीर वाली कठोर नस्ल की पक्षी है जिसका पालन मुख्य रूप से मांस के लिए किया जाता है। ठीक है, मांस उत्पादन के लिए हम क्या करते हैं, घेघस का उपयोग उत्पादन करते हैं। हम्म, पाँच किलोग्राम इसका नर का भार होता है, हपच के वजन है, और मादा का भार लगभग कितना, चार किलोग्राम होता है। उसके बाद कड़कनाथ आ गया। कड़कनाथ अपना द्विउद्देशीय पक्षी है तथा इसका पालन अंडा और मांस दोनों के उत्पादन के लिए किया जाता है। कड़कनाथ प्रायः काले रंग होता है, इसका मांस और सब काला होता है, है ना। इनके पंख भी काले होते हैं और इनके पंख जो होता है चमकीला होता है। चोंच, जीभ, कलगी, पैर, नाखून सब काले होते हैं। कड़कनाथ पक्षी के हड्डी और आंतरिक अंग भी काले रंग के होते हैं। कड़कनाथ का मतलब कुल करिया, एकदम प्योर काला। मुर्गियों में शून्य से सात हफ्तों की औसतन देह वजन क्रमशः पच्चीस दशमलव जीरो आठ ग्राम, अड़तीस दशमलव जीरो छः ग्राम और इक्यावन दशमलव छः छः ग्राम, सत्तर दशमलव छः दो ग्राम, नब्बे दशमलव चार जीरो ग्राम, एक सौ सत्रह दशमलव चार आठ ग्राम, एक सौ चौवन दशमलव चार पाँच ग्राम तथा एक सौ बयासी दशमलव नौ आठ ग्राम पाया जाता है। क्या है ये सब यार, देह का वजन बोल रहा है। अच्छा, आंतरिक में काले रंग क्या है। कड़कनाथ मुर्गियों में शून्य से सात हफ्ते की औसत देह वजन, अच्छा शून्य से सात हफ्ते का वजन, जो पच्चीस ग्राम का तो चूजा निकलेगा, अड़तीस ग्राम पहला दिन होगा, इक्यावन ग्राम दूसरे दिन हो जाएगा, सत्तर ग्राम तीसरे दिन, नब्बे ग्राम चौथे दिन, एक सौ सत्रह ग्राम पाँचवें दिन, एक सौ चौवन ग्राम छठवें दिन, सातवें दिन एक सौ बयासी ग्राम हो जाएगा। बीस हफ्ता में कड़कनाथ मुर्गी का एवरेज वजन हो जाएगा एक किलो तीन सौ तीस ग्राम हो जाएगा। ठीक है, कड़कनाथ मुर्गे का औसत वजन एक किलो चार सौ तीस ग्राम पाया जाता है। कड़कनाथ मुर्गियों में एक से सात हफ्तों की औसतन दाना रूपांतरण दक्षता फीड कन्वर्जन इफिशियंसी इफिशियंसी क्रमशः दो दशमलव छः चार, दो दशमलव सात जीरो, तीन दशमलव चौहत्तर, तीन दशमलव पचहत्तर, एक दशमलव पैंतालीस, घट कैसे गया, एक दशमलव छिहत्तर तथा दो दशमलव तैंतालीस पाया जाता है। बीसवें हफ्ते में कड़कनाथ मुर्गी का औसतन दाना रूपांतरण दक्षता तीन दो दशमलव एक तीन से दो दशमलव पाँच तक माना जाता है। एशियाई जातियाँ जो होता है ब्रह्मा नाम से एक होता है। इस जाति का पालन मांस की प्राप्ति के लिए किया जाता है। देखने में ये भी आकर्षक होते हैं। इनमें अंडों का उत्पादन बहुत कम होता है। इसके वयस्क नर का भार जो होता है लगभग साढ़े पाँच किलो और मादा का भार लगभग चार किलो दो सौ ग्राम होता है, ठीक है। उसके बाद कोचीन, इस जाति का जन्म स्थान चीन, कोचीन इसका नाम है तो चीन में इसका जन्म है, चीन के संघाई जिला में माना जाता है, अतः इनको संघाई जाति के नाम से भी जाना जाता है। इसके नर पक्षी का भार जो होता है साढ़े पाँच किलो, मतलब है पाँच दशमलव दो किलो तथा मादा का भार चार किलो होता है। उसके बाद हो गया ये आपका, ये तो साला मुर्गी ही अंडे जैसे दिख रही है, कोचिन, कोचिन ही है का? अच्छा कोचिन ही है, ये आपका ब्रह्मा है ना। चलो ये ब्रह्मा जो है पाँच दशमलव चार किलोग्राम मेल और चार दशमलव दो किलोग्राम ये ब्रह्मा का वजन है। कोचिन को देख रहे हो, कोचिन तो ऑलरेडी साला अंडा टाइप का दिख ही रही है, संघाई क्षेत्र के, चीन के है ना, एकदम फाल्स टाइप सी है एकदम, सवा पाँच दशमलव दो किलो मेल और चार किलो का फीमेल होता है। चलिए देखते हैं यूरोपीय जातियाँ। मिनोरका, मिनोरका जो है यूरोप का है ना, तो मिनोरका में क्या है कि इस जाति को लाल और काली स्पेन स्पेनिश भी कहा जाता है। यह मुर्गी भूमध्य सागरीय तट की सभी जातियों में सबसे भारी जाति है। इनके अंडे आकार में बड़े तथा सफ़ेद होते हैं। इनमें इसमें अंडा उत्पादन क्षमता भी अधिक होती है। इसके नर लगभग चार दशमलव दो किलो, मादा तीन दशमलव चार किलो होता है और इनका शरीर लंबा होता है, कर्णपाली सफ़ेद लंबा होता है, ठीक है। उसके बाद ससेक्स, यह इंग्लिश जाति है ससेक्स, यह इंग्लैंड की दुई दुई काज दुई जाति है, दुई काजी जाति है। इसमें वृद्धि वृद्धि गति तीव्र होती है। मुर्गियाँ भूरे रंग का अंडा उत्पादन करती हैं। इसके नर का भार लगभग चार किलो तथा मादा का भार लगभग तीन किलो होता है, ठीक है। उसके बाद कॉर्निश, यह जाति भारतीय जाति के असील या मलाय तथा इंग्लिश गेम जातियों के संकरण से प्राप्त किया जाता है। इसके नर का भार चार दशमलव पाँच किलोग्राम तथा मादा का भार लगभग तीन दशमलव चार किलोग्राम होता है। इनका शरीर भारी होता है। इसमें कंधे की मजबूती, हड्डियां दूर दूर तथा सीना चौड़ा भरा हुआ होता है। ससेक्स, ससेक्स के बारे में जान चुके, कॉर्निश के बारे में जान गए, कॉर्निश का पिक्चर भी देख लिए। उसके बाद ऑपरिंगटन, यह द्विकाजी नस्ल की भारी मुर्गियों में एक जाति है। इस जाति का आविष्कार इंग्लैंड के कैट जिले के निवासी मिसर कुक ने किया था। इसके नर का भार लगभग साढ़े चार किलो तथा मादा का भार लगभग साढ़े छः किलो होता है। इनका शरीर भरा हुआ लंबा चौड़ा होता है। कलगी की कहरी या गुलाब आकृति तथा चेहरे का रंग लाल तथा अंडे का रंग भूरा होता है, ठीक है। इसके बाद अमेरिकन जातियाँ, इसमें क्या होता है, रोड आइलैंड रेड, अच्छा Rhode Island red R A R, यही आ रहा था ना कई बार, आर ए आर, ठीक ना। अच्छा ही यार, तो उत्पत्ति न्यू न्यू इंग्लैंड के न्यू कॉम्पटन रोड आइलैंड में आज से लगभग सौ वर्ष पूर्व सन अठारह सौ सत्तावन लाल मलय गेम भारतीय नस्ल लेगहॉर्न यूरोपीय नस्ल तथा लेगनसन और ब्रह्मा नस्लों के संकरण से किया गया है। इनके वयस्क नर का भार लगभग तीन दशमलव नौ किलोग्राम तथा मादा का भार लगभग तीन किलोग्राम होता है। इनका शरीर भारी, लंबा, चौड़ा, आयताकार होता है। इनमें परों का रंग गाढ़ा लाल भूरा रंग का होता है। अंडे का रंग भूरा होता है। ठीक है, किसके अंडे का रंग भूरा होता है? Island, Rhode Island red, Rhode Island red American जातियाँ हैं। ठीक है, इसमें क्या होता है, इसका रंग, अंडे का रंग भूरा होता है। उसके बाद न्यू हैम्पशायर, न्यू हैम्पशायर आपका जो है इसमें होता है, यह अमेरिका के न्यू हैम्पशायर स्थान में विकसित एक नई जाति है। यह तीव्र गति से वृद्धि करने वाले मांसल पक्षी हैं। इसके नर का भार लगभग चार किलोग्राम, तीन दशमलव नौ किलोग्राम तथा मादा का भार तीन किलोग्राम होता है। शरीर का रंग चमकीला लाल होता है और दुम पर आ, काले तथा इसके सलाई पर आ, हरे आभायुक्त काले होते हैं। मादा में दुम का रंग काला होता है परंतु किनारे पर लाल लिए होता है। अंडे का आकार बड़ा और भूरा होता है। ठीक है, उसके बाद प्लाईमाउथ रॉक्स, प्लाईमाउथ रॉक्स इस जाति का विकास ब्रह्मा, कोचिन एवं उमिनिकस के संकरण से अमेरिका में उवेनेया द्वारा किया गया था। इनके नर का भार चार दशमलव तीन तथा मादा का भार तीन दशमलव चार किलोग्राम होता है। इनकी सफ़ेद, काली तथा बफ सबसे प्रमुख उपजातियों उपजातियां हैं। इसके अलावा भूरी, पीली, नीली इत्यादि उपजातियां भी अच्छी हैं। सफ़ेद उपजाति में संपूर्ण परों का रंग सफ़ेद होता है। काली उपजातियों में परों का रंग हरा आभायुक्त काली होती है। चोंच पीला लेकिन चोंच कलंगी गलफड़े तथा कान कान की लौएं लाल रंग की होती हैं। पंजे सहित पैर का रंग पीला होता है। उसके बाद व्यांडॉट, व्यांडॉट के बारे में बता रहा है, है ना। इसमें बोला गया है व्यांडॉट में इसका विकास silver, Sebright, Chittagong, Hamburg, dark Brahma तथा कोचिन की सफ़ेद जातियों के संकरण के मध्य न्यूयॉर्क में हुआ था। यह द्विकाजी नस्ल है जिसके नर पक्षी का भार लगभग तीन दशमलव आठ किलोग्राम, मादा का भार तीन किलोग्राम होता है। मुर्गियां भूरे रंग का अंडा देती हैं। इनकी सफ़ेद, काली, गोल्डन पट्रीज, लाल इत्यादि उपजातियां हैं। ठीक है, चलिए हम देखते हैं आपका housing ऑफ poultry. स्क्रीन पर तो कुछ और दिख रहा है, लेकिन हम थोड़ा सा वॉइस को बस सुनेंगे। यहाँ पर यहाँ पर लिखा है housing ऑफ poultry, इसमें कहा है फर्स्ट नंबर में डायरेक्शन दिशा, तो कुक्कुटशाला की लंबाई की दिशा पूर्व पश्चिम होनी चाहिए, जिससे कि ब्रीड्स को ठंड के मौसम में, बर्ड्स को, बर्ड्स ब्रीड नहीं बर्ड्स मतलब पक्षी को ठंड के मौसम में मैक्सिमम धूप मिलती है और बर्ड्स में गर्म हवाओं से बच सके, मतलब बर्ड्स को क्या कर सकते हैं हम लोग, गर्म हवाओं से बचा सकें और उनको क्या है मैक्सिमम धूप मिले। तो हमको क्या करना है, डायरेक्शन हमको क्या रहेगा आपका, पूरब पश्चिम होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद चौड़ाई, चौड़ाई की बात करेंगे तो आपका जो हाउस रहेगा poultry का हाउस, poultry हाउस जो रहेगा उसका चौड़ाई क्या होना चाहिए, कुक्कुटशाला की चौड़ाई 25 से 30 फीट होनी चाहिए, जिससे जिससे फ्रेश एयर आ सके। 25 से 30 फीट क्या होना चाहिए, चौड़ाई होना चाहिए। उसके बाद लंबाई कितना होना चाहिए, सुविधानुसार कितनी भी हो सकती है। लंबाई में दर 30-40 फीट से विभाजित कर पक्षी पालना उचित रहता है, ठीक है। मतलब सुविधा के हिसाब से हम लोग कितना भी रख सकते हैं लंबाई में, तो दर में क्या कर सकते हैं, 30-40 फीट से विभाजित कर पक्षी पालन उचित रहता है, ठीक है। कई भागों में हम लंबाई को बांट सकते हैं। उसके बाद देखिए चौथा है फर्श। फर्श कैसा होना चाहिए, फर्श पक्का होना चाहिए जिससे फर्श गीला न हो सके और चूहे बिल न बना सकें। उसके बाद पांचवा में दीवार, दीवार कैसा होना चाहिए, वाल, दीवारों की ऊंचाई मैक्सिमम होना चाहिए 11 फीट होनी चाहिए। इसमें दीवार 2 फीट ऊंची होनी चाहिए और नौ फीट जाली होनी चाहिए, ठीक है। दीवार में थोड़ा सा एक बार और देख लेते हैं रिपीट कि दीवार की ऊंचाई मैक्सिमम 11 फीट होनी चाहिए, इसमें दीवार 2 फीट ऊंची होनी चाहिए, इसमें दीवार 2 फीट ऊंची होनी चाहिए और बचा 9 फीट, तो 9 फीट क्या होनी चाहिए, जाली होनी चाहिए, ठीक है। समझ में आ गया। दीवार टोटल मिला के कितना, 11 फीट, तो इसमें से 2 फीट आपका क्या होना चाहिए, दीवार होना चाहिए और 9 फीट क्या होना चाहिए, जाली होना चाहिए। उसके बाद छत, छत कैसा होना चाहिए, छत विभिन्न प्रकार के बनाए जा सकते हैं। छप्पर के छत सबसे सस्ती पड़ती है, ठीक है। छत कैसा होना चाहिए, छत विभिन्न प्रकार के बनाए जा सकते हैं। छप्पर के छत सबसे सस्ती पड़ती है और मौसम का प्रभाव भी कम पड़ता है, ठीक है। उसके बाद एल्बेस्टर सीट, एल्बेस्टर सीट सातवां नंबर में है।
एल्बेस्टर सीट, सीट सबसे उत्तम रहती है एल्बेस्टर। अच्छा, सातवां नंबर नहीं हो, गलती से कट हो गया है ना। छप्पर के छत सबसे सस्ती पड़ती है और मौसम का प्रभाव भी कम पड़ता है। उसके बाद एल्बेस्टर सीट सबसे उत्तम रहती है किंतु कुछ महंगी पड़ती है, ठीक है। छत के लिए टीन चादर का उपयोग नहीं करते हैं क्योंकि गर्मियों में जो आवास है वह गर्म रहता है और ठंड में ठंडा छत के बीच की ऊंचाई, ठंडे में ठंडे छत के बीच की जो ऊंचाई होगी उसको कितना होना चाहिए, कमरे की चौड़ाई की आधी होनी चाहिए, ठीक है। छत का ढलान जो होना चाहिए वो चार फीट होना चाहिए और साइड जो होना चाहिए, साइड की जो ऊंचाई होगी वो कितना होना चाहिए, ग्यारह फीट होना चाहिए। साइड की ऊंचाई कितना होना चाहिए, ग्यारह फीट होना चाहिए। छत से तीन फीट का छज्जा दीवार के बाहर की तरफ निकालना चाहिए जिससे बरसात का पानी अंदर ना आ सके, ठीक है। कितना छज्जा होना चाहिए, दीवार के बाहर तीन फीट, तीन फीट का छज्जा निकालना है, ठीक है। उसके बाद नाली, पानी पीने के लिए नालियाँ घर के तीन तरफ बनाई जा सकती हैं। नाली चार इंच की एवं पक्षी के बैठने के लिए पाँच इंच स्थान होना चाहिए। चार इंच का नाली और पाँच इंच का बैठने के लिए स्थान। उसके बाद दरवाज़ा, आवास के दरवाजे बाहर की ओर खुलने चाहिए जिससे क्या होंगे, पक्षी, दरवाज़ा अगर अंदर की ओर खुलेगा तो पक्षी हो सकता है दब के मर और जाएंगे, तो इसके लिए दरवाज़ा क्या करना चाहिए, बाहर की ओर खोलना चाहिए, ठीक है। उसके बाद श्रेणी और आवश्यक जगह लिखा है, तो श्रेणी के अंतर्गत पहला लिखेंगे छोटे चूजे zero point five square feet, ठीक है। छोटे चूजे के लिए, छोटे चीज़ें, अच्छा ये सामान है जी, ये सब क्या है, सामान है। छोटे चीज़ें रखने के लिए zero point five square feet का होना चाहिए। मुर्गा लिखा है दो दशमलव दो से छः, दो से छः zero point seven five feet. और उसके बाद सप्ताह में छः, छः प्लस रहेगा तो एक स्क्वायर फीट का होना चाहिए। उसके बाद layer broiler one square feet. उसके बाद बिग चिकन बड़ी मुर्गी के लिए दो स्क्वायर फीट, दो square feet one point five zero square feet, ठीक है। और सौ मुर्गियों के लिए अगर बनाना है तो छः मीटर आपका छः मीटर लंबा, साढ़े चार मीटर चौड़ा, तीन मीटर ऊंचा। दो सौ चिकन के लिए बनाना है तो लंबाई नौ मीटर, चौड़ाई छः मीटर और हाइट तीन मीटर होना चाहिए। पाँच सौ चिकन के लिए बनाना है तो लंबाई तीस मीटर, चौड़ाई साढ़े सात मीटर और ऊंचाई तीन मीटर होना चाहिए। एक हज़ार चिकन के लिए बनाना है तो लंबाई तीस मीटर और चौड़ाई नौ मीटर और हाइट आपका तीन मीटर। मतलब हाइट हमेशा तीन मीटर ही रहेगा। अपना लंबाई चौड़ाई को आप क्या कर सकते हैं, कम बेसी कर सकते हैं। जैसे सौ के लिए हमने छः और साढ़े चार लिया था, तो जब दो सौ कर दिए तो मुर्गियों की संख्या दुगना हो गई, तो उसको हमने क्या कर दिया, छः को नौ, साढ़े चार को छः करके इस टाइप से बनाते हैं। उसके बाद practical, practical observation, observation first body, body parts name और diagram, method, purpose, diagram, breeds of poultry. ठीक है, चलिए चलिए पीपीटी में देखते हैं क्या लिखा है यहाँ पर। देखिए, nestbox, these are use to get clean egg and to avoid floor egg in a layer. ठीक है, हाँ हम ठीक देख रहे थे nestbox. ठीक है, nestbox आपने देख लिया, these are use to get clean egg and to avoid floor egg in a layer. ये है आपका nestbox, यहाँ से आप देख सकते हैं। ठीक है, ये आपका nestbox. इससे किसके क्या फ़ायदा होता है nestbox का? इसका ये फ़ायदा है कि आप क्या कर सकते हैं, अच्छा अंडा, साफ़ सुथरा अंडा प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद सेकंड नंबर देखते हैं। सेकंड नंबर में क्या लिखा है, leniorfeeder used for giving feed made up of galvanised wire. ये है देखिए आपको फीड मतलब भोजन देने के लिए leniorfeeder कर रहा है। उनको क्या, poultry को क्या करने के लिए leniorfeeder में दाना देने के लिए रहता है ये। ठीक है, गैल्वेनाइज्ड वायर होता है। उसके बाद आपका ऑटोमेटिक फीडर, ऑटोमेटिक फीडर कहाँ है भैया आपका ऑटोमेटिक फीडर? यह है आपका, हाँ जो चित्र दिख रहा है ना यही है आपका ऑटोमेटिक फीडर। ठीक है, ऑटोमेटिक फीडर यही ये भी क्या है, दाना देने वाला ही है। ठीक है, ये आपका ऑटोमेटिक फीडर हो गया। उसके बाद आपका वेटिंग बैलेंस, वेटिंग बैलेंस दिख रहा है आपको, पिक टाइमर मशीन, एक सेकेंड ना, हाँ हाँ वेटिंग बैलेंस, वेटिंग बैलेंस मतलब वजन करने के लिए है। ठीक है, इससे हम वजन कर सकते हैं वेटिंग बैलेंस। उसके बाद beak, beak timer matching machine, बैल साले, बिग टाइमर मशीन, मशीन ये मशीन जो है दिख रहा है मशीन, ये क्या, इसका क्या काम है, बिग टाइमर मशीन का काम है चोंच को काटना। किसी किसी पक्षी का क्या होता है, चोंच बड़ा हो जाता है ना, तो उसको काटने के लिए क्या किया जाता है, बिग टाइमर मशीन रखा जाता है। ठीक, बिग टाइमर मशीन चोंच कुतरने वाला है, चोंच को काटा जाता है कहना चाहिए। उसके बाद पांचों में automatic bell type drinker. Drinker बोले तो सीधे पानी से संबंध आ रहा है आपको समझ में, ठीक है। इसका पानी के, पानी पिलाने की व्यवस्था के लिए किया जाता है ऑटोमेटिक बेल टाइप ड्रिंकर, ठीक है। बेल टाइप ऑटोमेटिक वाटरनर, पानी वानी पिलाने का व्यवस्था है। उसके बाद वैक्सीनेटर ट्यूब, ये आपका जो दिख रहा है वैक्सीनेटर ट्यूब है, ये वैक्सीनेटर ट्यूब, इसका क्या काम है, आँख या नाक में वैक्सीन लगाया जाता है, ठीक है। आँख या नाक में वैक्सीन लगाया जाता है। उसके बाद निप्पल पेन, ये है आपका निप्पल एंड पेन ड्रिंकर, ठीक है। Nipple and nipple drinker, nipple and pen drinker, इसका क्या है आपका निप्पल पेन ड्रिंकर में छोटे जो चीक होते हैं उनको पानी पिलाया जाता है इसी से। छोटे चीक जो होते हैं उनको निप्पल ड्रिंकर से पानी पिलाया जाता है, ठीक है। उसके बाद इंक्यूबेटर मशीन, ये है आपका इंक्यूबेटर मशीन, ये बहुत इम्पोर्टेंट मशीन है इंक्यूबेटर मशीन, ठीक है। वॉक इन इंक्यूबेटर और यह है आपका ट्यूनल टाइप इंक्यूबेटर, ठीक है। तो इंक्यूबेटर मशीन का क्या क्या काम है, इंक्यूबेटर मशीन जो होता है इसी में आपका होता है हैचर और सेटर। तो हैचर में हम लोग क्या करते हैं, तीन दिन रखते हैं, आखिरी के तीन दिन, और सेटर में हम लोग क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, तीन के पहले जितने भी दिन उसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है उतना रखते हैं। जैसे चिकन के केस में ट्वेंटी वन डेज होता है तो उसमें हम लोग एटीन डेज सेटर में रखते हैं और तीन दिन क्या करते हैं हैचर में रखते हैं। डक के केस में अगर ट्वेंटी एट डेज होता है टोटल उनका इंक्यूबेशन पीरियड, तो थ्री डेज आपका कहाँ हो जाएगा, हैचर में हो जाएगा, और सेटर में आपका हो जाएगा कितना दिन, ट्वेंटी फाइव डेज, ठीक है। सेटर में आपका रखा जाता है कितना दिन ये कंफर्म नहीं हो रहा है, लेकिन आखिरी के तीन दिन हैचर में रखते ही हैं, चाहे वो कोई भी poultry हो, ठीक है। चलिए इसके आगे हम देखते हैं। अब यहाँ पर आपको सेटर हैचर सब दिख रहा है। Walk in incubator, walk in incubator, ठीक है। और यह है आपका ट्यूनल इंक्यूबेटर, ठीक है। आगे चलें, कैंडलिंग मशीन, कैंडलिंग मशीन के बारे में जानते होंगे। कैंडलिंग मशीन क्यों क्या, क्या यूज है इसका, कैंडलिंग मशीन, अच्छा देखने में तो अलग विचित्र दिख रहा है। Candling machine, individual candler, candler, ठीक है। तो कैंडलिंग मशीन जो होता है कैंडलिंग मशीन में हम ये पता लगाते हैं कि जो अंडा बन रहा है, भ्रूण जो हो रहा है, तैयार हो रहा है, उससे चूजे निकल पाएँगे या नहीं निकल पाएँगे। सही चूजे एम्ब्रियो जो निर्माण हो रहा है वो सही सलामत हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये सब पता करने के लिए हम क्या करते हैं, कैंडलिंग की प्रक्रिया का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका है drinker made of of plastic, ठीक है। ड्रिंकर मतलब पानी पीने के लिए है, सीधा सा दिख रहा है, पानी पीने वाला है ड्रिंकर। उसके बाद हो जाएगा आपका pan and jar type drinker, pan and jar type drinker, pan and jar type, तो pan and jar type drinker जो होता है पानी पीने की सुविधा के लिए है। और एक आपका ओवर्स दिख रहा है, ओवर्स रिफ्लेक्टर, ओवर्स रिफ्लेक्टर इसी को बोला जाता है या फिर ओवर्स बोला जाता है। इसका क्या काम है, सेकने हेतु बल्ब लगा होता है, ठंड में गर्मी प्रदान करता है। ठंड में क्या करता है ये, गर्मी प्रदान करता है हमको। और इसका क्या है, रिफ्लेक्टर ठंड में गर्मी प्रदान करता है। बस इतना जानना बहुत जरूरी पर्याप्त है, ठीक है। उसके आगे क्या है, ड्रिंकर ठंड में गर्मी प्रदान करता है, ठीक है, ये आपका रिफ्लेक्टर। उसके बाद आपका है क्या, मैनुअल ड्रिंकर। मैनुअल ड्रिंकर मतलब यही पानी पीने वाला है, मैनुअल ड्रिंकर, मैनुअल ड्रिंकर में पानी पीने हेतु है, ठीक है। उसके बाद स्प्रिंकलर, स्प्रिंकलर से क्या होता है, छींटा मारा जाता है, गर्मी में पानी का फव्वारा दिया जाता है, बड़े फार्म में इसका यूज किया जाता है। उसके बाद रेक, रेक का कहते हैं गंदगी साफ करने के लिए है, झाड़ू जैसा होता है और गंदगी को क्या किया जाता है, साफ किया जाता है, ठीक है, साफ करने हेतु उपयोग किया जाता है, ठीक है। उसके बाद है आपका, इसका नाम क्या है, रेक ना। उसके बाद इलेक्ट्रिक ब्रूडर, इलेक्ट्रिक ब्रूडर इसका क्या काम है, इलेक्ट्रिक ब्रूडर चूजा आने के बाद उष्मा देने हेतु, जैसे ही चूजा अंडे से चूजे निकलेंगे तो उनको ठंड न लग जाए, इसके लिए क्या किया जाता है, इलेक्ट्रिक ब्रूडर का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद सर्कुलर फीडर, सर्कुलर फीडर क्या होता है, दाना खिलाने हेतु बड़े पक्षियों को, बड़े पक्षियों को जब हमको दाना खिलाना होता है तो सर्कुलर फीडर का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद स्टोव, स्टोव दिख रहा है ये स्टोव, स्टोव का स्टोव इसको क्या बोला जाता है, चारकोल स्टोव। चारकोल स्टोव छोटे ओनर लोग, जो लोग गरीब होते हैं, जिनके पास आर्थिक कंडीशन ठीक नहीं होती है, वो लोग क्या करते हैं, टेम्परेचर देने के लिए, चूजे लोगों को टेम्परेचर देने के लिए इसका इस्तेमाल, चारकोल स्टोव का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, बस आज का क्लास ख़त्म करते हैं। अब हम थोड़ा सा ये देख लेते हैं, poultry ब्रीड्स देख लेते हैं। Poultry breeds a american class के अंतर्गत New Hampshire, white Plymouth Rock, Rhode Island red, Y एंडोटल, ठीक है। उसके बाद आपका meditorian_class होता है, मिनोरका होता है, लेगहॉर्न होता है, एनकोना होता है। M L A meditorian_class के अंतर्गत मिनोरका, लेगहॉर्न और एनकोना, ठीक है। english_class के अंतर्गत कॉर्निश, ससेक्स और फिंगटन और ऑस्ट्रोलॉर्प होता है। उसके बाद asiatic_class के अंतर्गत आता है ब्रह्मा, कोचिंग, लेगहॉर्न, ठीक है, लैंगसन, लैंगसन है, ठीक है। न्यू, न्यू हैम्पशायर का पिक्चर आप देख सकते हैं, न्यू हैम्पशायर हो गया, white play, white Plymouth Rock, उसके बाद हो गया आपका रोड आइलैंड रेड, इसके बाद वो वाई एंड डॉट, उसके बाद लेगहॉर्न, लेगहॉर्न के बाद मिनोरका, मिनोरका के बाद एनकोना, इसके बाद उसका ससेक्स, उसके बाद एस्ट्रोलॉर्प, उसके बाद ऑर्फिंगटन, ठीक है। चलिए आज का क्लास ख़त्म करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।